दोस्तो अगर आपको भी C.I.D. शो देखना पसंद है और आप C.I.D. के ब्यूटी कुइंज इंस्पेक्टर पूर्वी और इंस्पेक्टर श्रेया इन दोनों को देखना पसंद करते हैं तो सबसे पहले इस बीडियों को दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तो आज के इस बीड़ें में हम बात करेंगे इंस्पेक्टर पूर्वी और इंस्पेक्टर श्रेया के बीच होने वाले जखड़े के बारे में एक दूसरे के हाथ से गन चीनने के लिए लड़ रहे हैं क्या है पुरा मामला, कौन से एपिसोड में आपको ये सीन देखने को मिलेगा और इस लड़ाए में किसकी जीत होने वाली है सब कुछ दोस्तों आपको इस बुरों में बताने चाह रहा हूं तो बुरों कन तक जरूर देखेगा तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें ये जो सीन है ये आपको देखने को मिलेगा CID के आने वाले सीजन यानि कि CID के सीजन टू में इसके अलाबा दोस्तों अगर बात करें CID के सीजन टू के कलाकार के बारे में तो इसमें आपको CID के पुराने शो के जितने भी कलाकर थे वो सब आपको देखने को मिलेंगे इसके अलाभ़ा आपको 4 नए CID अपसर्च भी देखने को मिलेंगे और इस बार के शो में दोस्तों आपको DCP चितरो ले जो है हर एपिसोड में नहीं आते हैं लेकिन कई के एपिसोड में आते थे Season 1 में लेकिन वो अभी season 2 में CID का हिस्था नहीं वनेंगे तो दोस्तो इस बार जो ACV प्रद्धुमन है वो ही CID के टीम को लीड करेंगे आने वाले season 2 में अगर बात करें दोस्तो इस एपिसोड के बारे में तो इस एपिसोड में दोस्तो जो गुनागार होता है जो क्रिमिनल होता है उसने एक ऐसा ग्यास बना लिया होता है जिससे जो CID की टीम है वो एक दूसरे के जान की दुश्मन बन जाती है यानि कि CID की टीम जो है वो एक द बच करता है तो वो सब एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं और एक दूसरे पर हमला कर देते हैं इसी भी दोस्तो इंस्पेक्टर फूर्बी और श्रया जो है वो एक दूसरे का गन चिनने लगते हैं एक दूसरे पर गोली चलाने के लिए CID की टीम अपने होश्वाबाज में नहीं रहती है बहुत भला है दोस्तो ऐसी प्रद्धुमन का जो की आकर इन सब को निकालते हैं और इन सब को उस ग्यास के चंगुल से बचाते हैं नहीं तो CID की टीम जो है वो एक दूसरे को गोली करके खातम ही कर डालती यह जो अपिसोड है दोस्तो यह आपको दो भागों में देखने को मिलेगा CID काने वाले सीजन डू में आप लोग बस थोड़ा सा इंतिजार करिये दोस्तो जैसे ही सब कुछ ठीक हो जाता है और CID का लाँच इवेंट होता है मैं आपको भुर्यों बनाकर बताने की पूरी कुशिश करूँगा जब तक CID आता है कि कब तक CID आपके घर पर आ जाएगा तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद